इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ पांच ऐसे लैपटॉप जिससे आप एज अ बिगिनर अपना वीडियो एडिटिंग या फिर graphic designing का करियर स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आप सबको रिकमेंड करूंगा कि आप नीचे दिए गए हुए रिकमेंडेड प्लेबैक पर इस वीडियो को देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप सबको पता है कि मैं क्या कहने वाला हूँ। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने आप लोगों को इस वीडियो में लैपटॉप्स ही क्यों रिकमेंड किए हैं, पीसी क्यों नहीं। तो देखो बात ऐसी है, बिल्कुल घर जैसी, कुछ भी छुपाऊंगा नहीं, बिल्कुल शॉर्ट में बताता हूँ। तो इसका रीज़न ये है कि when I started my career मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं एक पीसी को अफोर्ड कर पाऊँ और ना ही मुझे कहीं से भी पीसी ई एम आईज़ पर मिल रहा था और मुझे उस समय ना कैसे भी करके स्टार्ट करना था अपने इस वीडियो एडिटिंग के सफ़र को। तो मैंने अपने पापा से बात करी और क्रेडिट कार्ड पर ई एम आईज़ करवा के लैपटॉप को लिया। That is why मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को ध्यान में रख के आज इस वीडियो को रिकॉर्ड किया है। सो, अगर आपका बजट एक पीसी लेने के लिए अलाउ करता है तो I recommend to not go with the laptops. उसका रीज़न क्या है वो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। अब बात करते हैं इस वीडियो के मेन टॉपिक पर, मगर उससे पहले मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से मैंने इन लैपटॉप्स को रिकमेंड किया है। तो let's see. मैंने यहाँ पर कंपोनेंट्स जो लिए हैं वो है प्रोसेसर, ग्राफिक कार्ड, रैम और एसएसडी। तो बात करते हैं अगर प्रोसेसर की, तो इसके अंदर मैंने minimum Ryzen five fifty six hundred H and Intel का i five tenth generation recommend किया हुआ है। सेकंड कंपोनेंट है हमारा ग्राफिक कार्ड, और ग्राफिक कार्ड में मैंने मिनिमम सिक्सटीन फिफ्टी एनवीडिया का उसको यहाँ पे रखा है। थर्ड है हमारा रैम, मिनिमम आठ जी बी और अपग्रेड कर सकते हैं सिक्सटीन जी बी तक मिनिमम, ये मैंने थ्रेशोल्ड रखा है। फोर्थ है हमारा S S D, that is solid state drive, ताकि जो हमारा पीसी है वो ऑप्टिमल लेवल पर रीड एंड राइट कर सके। ये सॉलिड स्टेट ड्राइव आपकी हेल्प करेगा सिस्टम को जल्दी बूट करने में, that mean on and off करने में। एंड क्योंकि हमें यहाँ पर मेनली एडिटिंग सॉफ्टवेयर से काम करना है जो कि अपने आप में बहुत हैवी होते हैं, तो उनको ये जल्दी लोड कर सके एस एस डी की वजह से। सो ये है हमारी एक मिनिमम सी डिमांड किसी भी ब्रांड से एक डिसेंट वीडियो एडिटिंग मशीन के लिए। तो बात करते हैं अपने सबसे पहले लैपटॉप के बारे में, जो कि इस सिक्सटी थाउजेंड के बजट के अंदर सबसे सस्ता लैपटॉप है और वो है एसर की तरफ से Acer Aspire 7। इस लैपटॉप के अंदर जो प्रोसेसर यूज़ किया है वो है Ryzen five hexa core fifty five hundred U, जिसके अंदर प्रोसेसर काउंट होने वाले हैं सिक्स। और अगर मैं इसकी रैम की बात करूँ तो इसके अंदर एट गीगाबाइट की D D R four RAM stick है। साथ में आप इसे अपग्रेड करके थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हो, which is a good thing. And अगर बात करूँ एस एस डी की, तो इसके अंदर पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी ऑलरेडी इंस्टॉल दी जाएगी एंड आप उसे बाद में अपग्रेड कर सकते हो। एंड अगर बात करूँ ग्राफिक कार्ड की, तो इस Acer Aspire 7 के अंदर आपको दिया गया है एनवीडिया का G T X sixteen fifty फोर जी बी का। अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले साइज़ की, तो डिस्प्ले साइज़ है 15.6 इंचेस का, रेजोल्यूशन है 1920 by 1080 pixel, that mean full H D I P S display है इसके अंदर। कनेक्टिविटी के लिए इसके अंदर हमें दिए गए हैं चार पोर्ट्स, एक है एच डी एम आई पोर्ट और तीन यू एस बी पोर्ट्स। इस लैपटॉप का प्राइस अगर आप फ्लिपकार्ट के थ्रू लोगे तो वो होगा,
Fifty four thousand nine hundred ninety rupees का।
और अगर इसी सेम लैपटॉप को आप Amazon पे लोगे तो वो पड़ेगा आपको।
Fifty five thousand four hundred eighty rupees का।
अब बढ़ते हैं हमारे सेकंड लैपटॉप की तरफ, जो कि Lenovo का IdeaPad gaming 3। इसके अंदर जो प्रोसेसर मिलने वाला है वो है AMD Ryzen 5 5600H, जो कि AMD का थर्ड जनरेशन प्रोसेसर है। अगर बात करूं कोर्स की तो ये भी एक सिक्स कोर्स का प्रोसेसर है। आठ जी बी की रैम स्टिक मिलेगी, D D R four upgrade करके आप सिक्सटीन जी बी तक जा सकते हैं। बात करूं अगर एस एस डी की तो five hundred twelve G B की S S D pre installed मिलेगी और साथ में आपको एक और स्लॉट मिलेगा। उस स्लॉट के अंदर आप या तो हार्ड डिस्क अपग्रेड कर सकते हो या एस एस डी अपग्रेड कर सकते हो। अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले की, तो 15.6 इंचेस की फुल एच डी डिस्प्ले मिलेगी, आई पी एस टेक्नोलॉजी होगी, रिफ्रेशिंग रेट होगा 120 हर्ट्ज़ का, जो कि गेमिंग में तो काम आता है बट वीडियो एडिटिंग में या graphic designing में उतना काम नहीं आता। नंबर ऑफ़ पोर्ट इसके अंदर मिलेंगे चार, एक एच डी एम आई पोर्ट और तीन U S B ports. Graphic card की अगर बात करूं तो इस लैपटॉप के अंदर आपको मिलेगा एनवीडिया का G T X sixteen fifty four G B का। प्राइस की अगर बात करूं तो ये लैपटॉप आपको फ्लिपकार्ट पर मिलेगा
Fifty nine thousand nine hundred ninety rupees का।
और Amazon पर यही सेम लैपटॉप आपको मिलेगा।
Fifty three thousand nine hundred ninety rupees का।
अब बात करते हैं हमारे थर्ड लैपटॉप के लिए, जो कि है HP की तरफ से HP का Victus AMD Ryzen 5। इसके अंदर जो प्रोसेसर है वो AMD का Ryzen 5 5600H है, जो कि एक सिक्स कोर का प्रोसेसर है। एंड अगर रैम की बात करूँ तो इसके अंदर आपको आठ जी बी की D D R four RAM मिलेगी, जिसे आप आगे अपग्रेड करके थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हो। स्टोरेज की अगर बात करूँ तो पाँच सौ बारह जी बी की प्री इंस्टॉल्ड एस एस डी मिलेगी और उसके साथ में आपको एक और एस एस डी का स्लॉट मिलेगा, जिसे बाद में आप अपग्रेड करके वन टी बी तक एक्सपेंड कर सकते हो। बात करूँ अगर ग्राफिक कार्ड की तो इसके अंदर ए एम डी का, हाँ ए एम डी का ग्राफिक कार्ड दिया हुआ है। कंफ्यूज मत होना और ये मत सोचना कि इंटेल का होता तो बेस्ट होता, ऐसा कुछ नहीं होता है। ए एम डी और एनवीडिया ऑलमोस्ट एक जैसा परफॉर्मेंस देते हैं और प्राइस का डिफरेंस आता है। ए एम डी थोड़ा सा सस्ता होता है, दैट्स वाई कंपनीज आजकल ए एम डी ज़्यादा प्रेफर कर रही हैं लो बजट के सेक्शन में। तो वापस बता देता हूँ, इसके अंदर ए एम डी का, एक बार वापस सुन लो, ए एम डी का आर एक्स 5500M चार जी बी का दिया हुआ है। एंड अगर डिस्प्ले की बात करूँ तो ये आई पी एस डिस्प्ले है, full H D nineteen twenty by ten eighty pixels की।
और इसके साथ फ्री में हमें एच पी ऑफर कर रहा है प्री इंस्टॉल्ड माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2019 और साथ में इनबिल्ट एलेक्सा। बहुत रेयर होता है ऐसी चीज़ों को देखना इस बजट के अंदर। एंड इस लैपटॉप के अंदर भी हमें चार पोर्ट्स दिए गए हैं, तीन यूएसबी के पोर्ट्स और एक HDMI port. And ये लैपटॉप आपको Amazon पे मिलेगा।
Fifty nine thousand nine hundred ninety rupees का।
फ्लिपकार्ट पर ये मेरे को लैपटॉप नहीं दिखा, तो आप Amazon से इस लैपटॉप को ख़रीद सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। ये लैपटॉप है MSI का G F sixty three i seven ten generation version. इसको बिल्कुल भी कंफ्यूज मत करना आई फाइव वाले वेरिएंट के साथ। इस MSI के लैपटॉप के अंदर हमें छः कोर का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर रैम दी गई है आठ जी बी की और आप अपग्रेड कर सकते हो सोलह जी बी तक। स्टोरेज में इसके अंदर हमें दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी दी गई है और साथ में एक टी बी की हार्ड डिस्क दी गई है। आप इसे बाद में अपग्रेड अपने हिसाब से कर सकते हो। डिस्प्ले की अगर बात करूं तो ये फुल एच डी डिस्प्ले है जो कि आई पी एस पैनल है सिक्सटी हर्ट्ज़ की। ग्राफिक कार्ड की अगर बात करूं तो इसके अंदर एनवीडिया का G T X sixteen fifty max Q चार जी बी का दिया हुआ है। फ्लिपकार्ट पर इसका प्राइस है
Fifty nine thousand nine hundred ninety rupees का।
एंड ये हमारा लास्ट लैपटॉप है जो कि MSI की ही तरफ से है। इसका नाम है MSI BRAVO। इसके अंदर भी A M D Ryzen five fifty six hundred H दिया हुआ है जो कि एक छः कोर का प्रोसेसर है। रैम की अगर बात करूं तो आठ जी बी की D D R four RAM है, अपग्रेड कर सकते हो थर्टी टू जी बी तक। पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी स्लॉट है और इस लैपटॉप के अंदर भी आपको ए एम डी का ही ग्राफिक कार्ड दिया है जो कि चार जी बी का है, A M D Radeon R X fifty five hundred M. Display की अगर बात करूं तो ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की आई पी एस पैनल की डिस्प्ले है जो कि वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ पर चलती है। पोर्ट्स की अगर बात करूं तो इस लैपटॉप के अंदर पांच पोर्ट दिए गए हैं, एक H D M I port है और चार पोर्ट्स आपके यू एस बी पोर्ट्स हैं। इस MSI BRAVO का जो प्राइस है फ्लिपकार्ट पर वो है,
Sixty nine thousand four hundred ninety rupees.
और यही सेम लैपटॉप आपको Amazon पर मिलेगा।
Sixty two thousand nine hundred ninety rupees.
तो अब जितने भी लैपटॉप इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताए हैं उन सब के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर हैं, आप वहां से ख़रीद सकते हैं। किसी भी तरीके का कोई एफिलेटेड लिंक नहीं है। एंड वन मोर थिंग, जितने भी लैपटॉप्स आप इस वीडियो में देख रहे हो इन सब के अंदर कूलिंग फैंस दिए हुए हैं, तो आपको कूलिंग से रिलेटेड किसी भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो सबसे पहला रीज़न है हमारा डिस्प्ले, क्योंकि ये जो जितने भी गेमिंग लैपटॉप्स हैं ये एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक लैपटॉप्स होते हैं, तो इसके अंदर कलर करेक्शन की हमारे पास उतनी गुंजाइश नहीं होती है एज़ कंपेयर टू पीसी या कह लें हम जो खुद का कस्टमाइज़ किया हुआ मॉनिटर्स होता है। सो अगर मैं उससे कंपेयर करूँ तो हाँ फ़र्क पड़ता है, क्योंकि gaming laptops are design for the performance. अब बात करते हैं सेकंड रीज़न पे, तो ये वाला ना थोड़ा सा पर्सनल रीज़न है इसमें मेरा, मे बी आप लोग डिसएग्री करो एंड इफ़ेक्ट है जो कि मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। सी जितने भी कंपोनेंट्स लैपटॉप के अंदर लगते हैं, चाहे वो प्रोसेसर हो, ग्राफिक कार्ड हो, रैम हो या एस एस डीज़ हो, इंडिविजुअली ये अपने आप में ही बहुत हीट प्रोड्यूस करते हैं। और लैपटॉप क्योंकि कॉम्पैक्ट होते हैं और उनको कॉम्पैक्ट बनाए रखने के लिए सारे कंपोनेंट्स को आस-पास में लगाया जाता है and they produce massive heats, जिसकी वजह से जो आपका लैपटॉप है वो काफ़ी स्लो हो जाता है समय के साथ साथ as compare to PC. So that is why I recommend PC over laptops. Reason number third, you can upgrade as much as you can inside your PC, क्योंकि पीसी आप बेसिकली असेंबल करवाते हो और उसके अंदर आ, किसी भी तरीके की कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होती है, वो कॉम्पैक्ट नहीं होता है। एंड लैपटॉप्स के अंदर ऐसा नहीं है, जितना हमें ब्रांड्स ने ऑफ़र किया हुआ है अपग्रेड करने के लिए, हम उतना ही मैक्सिमम अपग्रेड कर सकते हैं। So these are the reason जिसकी वजह से मैं आप लोगों को पीसी रिकमेंड कर रहा हूँ, ना कि लैपटॉप्स। मगर इसका मतलब ये भी नहीं कि लैपटॉप्स बुरे होते हैं। Choice is all yours. आपकी ज़रूरत क्या है? अगर आप एक ट्रैवलर हैं तो definitely you will go with the laptop, a good laptop, not with the PC. बस आपको आपकी ज़रूरत समझनी है और पैसे उतने ही और उसी जगह लगाने हैं जितने की आपको एक्चुअल नीड है। Sumit Thakkar signing off.